जिसका कब्जा उसी की प्रॉपर्टी। लेकिन आपको समझना होगा कि कब्जा जो होता है वो भी दो तरह का होता है। एक कब्जा होता है अनुकूल कब्जा और दूसरा होता है pratikul kabja. आप सोचते होंगे कि अब ये इस टाइप का कब्जा जो है वो क्या होता है, तो चलिए आज वही आपको समझाने वाले हैं कि जिसका कब्जा रहता है, एक है कि जैसे नियम है, कुछ कानून है कि अगर मान लेते हैं कोई संपत्ति को आप कब्जा कर लिए, वो संपत्ति सरकारी भी हो सकता है। अब मान लेते हैं ये सरकारी संपत्ति ही है, आप इसको कब्जा अगर कर लिए ना, तो जिसका कब्जा उसी की संपत्ति, लेकिन उसमें टाइम पीरियड होता है कि आप उसको कितने दिन से कब्जा किए हुए हैं और उसको साबित भी करना होता है, ठीक है। अब अगर ये जमीन निजी भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि ये जमीन सिर्फ सरकारी हो सकता है, ये निजी भी हो सकता है। तो जिसका कब्जा उसी की संपत्ति है ना, उसकी प्रॉपर्टी। लेकिन यहाँ पे जो समझने वाली बात वो है कि ये कब्जा जो होता है वो भी होता है आपका दो तरह का। एक कब्जा होता है अनुकूल कब्जा, दूसरा होता है pratikul kabja. अब मान लीजिए कि ये जो संपत्ति जो है इसका प्लॉट नंबर आप देख रहे हैं 536 है, है ना, ये प्लॉट नंबर है इसका, ये अनुकूल रूप से कब्जा है। अच्छा, ये जो देख रहे हैं 545 है, ये प्रतिकूल रूप से कब्जा है। तो अनुकूल रूप से कब्जा और प्रतिकूल रूप से कब्जा जो है उसको समझने का प्रयास करेंगे कि क्या मतलब होता है अनुकूल रूप से कब्जा और प्रतिकूल रूप से कब्जा, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले बात करेंगे प्रतिकूल रूप से कब्जा की, ठीक है। यहाँ पे तो देखते हैं, चलिए सबसे पहले प्रतिकूल रूप से कब्जा क्या होता है। देखिए ऐसा कब्जा है, ये जो प्लॉट है फाइव पाँच सौ पैंतालीस नंबर का, ये इस टाइप से कब्जा है। वैसा व्यक्ति इसको कब्जा किया है कि संपत्ति पे जो नाम है, मतलब इस संपत्ति पे जो नाम दर्ज है वो अभी भी किसी दूसरे व्यक्ति का है, मतलब संपत्ति का मालिक का नाम दर्ज है, लेकिन कब्जा कोई और किए हुए है और उससे उसका जो है जीविका चल रहा है, ठीक है, जीवन यापन चल रहा है। वो एक तरह से कोई बड़ा क्रिमिनल है, अपराधी है या अन्य कोई है, दबंग है, बाहुबली है, तो उस केस में अलग मैटर है। लेकिन अगर कोई गरीब आदमी है, उसके पास और कोई संपत्ति नहीं है, तो वहां एक अलग मैटर है। तो ये संपत्ति जो 545 नंबर का प्लॉट है, ये अभी तक मालिक के नाम से ही दर्ज है, लेकिन इसको कब्जा कोई और किए हुए है। मालिक कब्जा जो है खाली करने के लिए बोलेगा तो जो कब्जा किए हुए है ना, वो pratikul kabja यानी adverse possession का केस फाइल कर सकता है। मतलब कब्जाधारी अगर 12 साल से है ना, आपके जमीन को कब्जा किया हुआ है और आप ठीक है, आप सब कुछ कर रहे हैं और मान लेते हैं उस पे घर भी बना लिया, ऐसा भी तो हो सकता है कि घर भी बना लिया, उस केस में तो और आप कुछ नहीं कर पाएंगे कि कब्जाधारी उस पे घर भी बनाए हुए है, रह रहा है और ये 12 साल से अधिक कब्जा है। अगर जमीन सरकारी है, ऐसा भी तो हो सकता है कि जमीन, तो जमीन अगर सरकारी है तो अगर 30 साल से अगर अधिक से कब्जा है तो वो सरकारी जमीन पे भी दावा कर सकता है प्रतिकूल कब्जा का। और अगर निजी जमीन है तो अगर 12 साल से उसको कब्जा किए हुए तो भी वो कर सकता है प्रतिकूल कब्जा का। मतलब अब सरकारी जमीन का मतलब क्या, नाम किसका दर्ज है, सरकार का ही नाम दर्ज है। लेकिन अगर वो 30 साल से ये प्रमाण दे देता है कि वो 30 साल से उस पर रह रहा है तो फिर उसके, उसको अधिकार है, उसको कोई हटा नहीं सकता। लेकिन आप कैसे प्रमाण दीजिएगा, ये भी तो बात है ना। आपके पास क्या प्रमाण है? तो प्रमाण ये है कि अगर आप उस पर रह रहे हैं, आपका घर है उस पर, तो आप जो है बिजली का कनेक्शन लिए होंगे, आपका कोई आईडी कार्ड बना होगा और उस पर एड्रेस जो कितना दिन पहले बना उस पर एड्रेस मेंशन होगा, कितना दिन पहले बना, तो बहुत सारा प्रूफ है देने का। उसके साथ आपको गवाह भी तैयार करना होगा। अगर ऐसी समस्या आ गई तो मामला न्यायालय वाला मैटर आ गया तो गवाह भी तैयार करना पड़ेगा। तो इस केस में आप अपना पोजीशन साबित कर पाएंगे और आपको कोई हटा नहीं पाएगा। ठीक है, मतलब आप अपना पोजीशन का दावा कर सकते हैं प्रतिकूल कब्जा में और आपको कोई हटा नहीं पाएगा। और आपको लेकिन प्रूफ तो करना होगा कि आप जो है इतने साल से उसको कब्जा किए हुए हैं। ठीक है, बात को आप समझ रहे होंगे अच्छे से। अब सवाल उठता है कि अनुकूल कब्जा फिर क्या कहलाएगा। देखिए, ये जो प्रतिकूल कब्जा के केस में था उसका ये विपरीत है। प्रतिकूल कब्जा एक कानून है, ये जो है हमारे जो अगर बात करें ये कानून है, और ये जो है एक तरह से इसका उल्टा है, इसका कोई लॉ का यहाँ पे रूल नहीं है, नियम नहीं है। मतलब ये तो दर्ज है हमारे कानून में, लिमिटेशन एक्ट में adverse possession यानी प्रतिकूल कब्जा कानून दर्ज है, और ये उसका विपरीत है। अब ये विपरीत है तो इसको जो समझने का तरीका है वो अलग है कि कब्जा भी ये भी होता है, अनुकूल कब्जा, प्रतिकूल कब्जा। तो अब ये किस टाइप का कब्जा होता है कि जो कि जिसपे ये लागू नहीं होगा, मतलब आप समझ सकते हैं ना, जो adverse possession है ये लागू नहीं होगा, वो किस टाइप का कब्जा है, चलिए उसको समझते हैं। तो अनुकूल कब्जा जो है pratikul kabja का विपरीत इसलिए है कि 545 नंबर का जो कागजात है संपत्ति का, जो भी कागजात, वो यहाँ पे संपत्ति के मालिक के नाम से ही दर्ज है, ये आप समझ लें। लेकिन anukul kabja में क्या होगा कि जो कब्जाधारी है, मतलब कब्जा करने वाला है ना, है ना, कब्जाधारी है, उसी के नाम से जमीन दर्ज है। मतलब ये 536 का मालिक कौन है? वो है कब्जा करने वाला। वो कौन है? कब्जा करने वाला है मालिक। बात आई समझ में कि 536 जो संपत्ति है उसका मालिक कौन है? तो कब्जा करने वाला मालिक है। कैसे? कि इसलिए कि ये संपत्ति जो, जो है पहले किसी और का था और ये आदमी जो है एक तरह से जाली कागज बनवा लिया, हो सकता है कि उसका सर्वे करा लिया होगा, हो सकता है उसका जाली जो है एक तरह से रजिस्ट्री होगा, ठीक है, ये भी तो हो सकता है कि उसका रजिस्ट्री जाली होगा। तो ये सारा कागजात हो सकता है, मतलब जो रजिस्ट्री किया है वो जाली होगा, वो कहीं दर्ज नहीं होगा, या फर्जी तरीके से जो है रजिस्ट्री करवा लिया गया किसी और को जो है खड़ा करके। और पहले का जमाना उतना डिजिटल नहीं हुआ करता था, अभी का जमाना और पहले के जमाने में फर्क है। पहले का जमाना उतना डिजिटल नहीं था, किसी को भी खड़ा करके जो है वो करवा लिया जाता था, ठीक है। तो ये चीज अगर है इस केस में तो कागज तो किसके पास है? कब्जाधारी के पास ना, जो कब्जा किया हुआ है। तो प्रतिकूल कहां से हो गया? प्रतिकूल adverse possession की तो बात ही नहीं है। अब वो कहां कह रहा है कि हम दूसरे की जमीन को दखल किए हैं। बात आई समझ में? आप अच्छे से समझ रहे, बात आई समझ में, आप अच्छे से समझ रहे होंगे इसको, ठीक है, कि यहाँ पे जो ये तो कोई नहीं कह रहा है ना कि हम दूसरे के संपत्ति को कब्जा किए हुए हैं, वो तो खुद उसके नाम से संपत्ति है। तो यहाँ पे जो है वो adverse possession की तो बात ही नहीं है, उसका नाम दर्ज है और वो कब्जे में है, तो इसका मतलब वो मालिक अपने आप को बता रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये संपत्ति पुराने खतियान अगर होगा आपका 1908 का या हो 1905 ही का होगा, 1912 का होगा, या जो भी होगा अंग्रेज के जमाने का संपत्ति, या पुराना कोई भी आपका मोटेशन होगा जो कि अंचल में रिकॉर्ड में होगा, तो आप अपने कर्मचारी पटवारी जो हैं वहां से अगर रिकॉर्ड निकालते हैं आप अपना जमाबंदी का, ठीक है, वो भी एक कागजात है। ऐसा नहीं कि आपके पास ये नहीं है तो ये कागजात, जमाबंदी का कागजात अगर आप निकालेंगे तो उस आधार पे, उस आधार पे जो है आप अगर यहाँ पे आपको टाइटल सूट केस फाइल करना पड़ेगा। किसके ऊपर? इसलिए कि कब्जाधारी तो कब्जा करके बैठा हुआ है, ठीक है, मतलब अगर आपका ये सारा पुराना खतियान है, ठीक है, पुराना खतियान अगर आपके पास है तो उसके हिसाब से या पुराना जो भी कागज है उसके हिसाब से आपको कब्जाधारी के ऊपर जो कब्जा किया हुआ है उसके ऊपर टीएस फाइल करना पड़ेगा। ये टाइटल सूट है तो कब्जाधारी को जो है उसको नोटिस जाएगा और उसको जवाब देना पड़ेगा कि आप ये जमीन जो है किस तरीके से आप इसका उपयोग कर रहे हैं, आपको कोई उस पर ऑब्जेक्शन लगा रहा न्यायालय में, तो उस व्यक्ति को जवाब में देना पड़ेगा कि उसके पास क्या है, कैसे उस, उसने सर्वे करा लिया। कोई आधार होता है ना सर्वे का, ऐसे थोड़ी मौखिक तौर पे करा सकते हैं। सर्वे करा लिया। दूसरा, कैसे आपने रजिस्ट्री करा लिया, रजिस्ट्री जो हुआ है कौन रजिस्ट्री किया है, तो उस बात को वो रजिस्ट्री डॉक्यूमेंट को निबंधन कार्यालय से कार्यालय से वेरीफाई किया जाएगा कि जो रजिस्ट्री किया गया वो कौन था, ठीक है, किसका मतलब आईडी प्रूफ उसमें गया, कौन उसमें दस्तखत किया, कैसा दस्तखत किया, बहुत तरह की चीज है। तो अगर वो गलत साबित होता है या मान लेते हैं कि हो सकता है कागजात ही नकली हो, मतलब वो कार्यालय में दर्ज ही नहीं हो और सिर्फ कागजात तैयार हो गया, तो उस केस में यहाँ पे anukul kabja होगा और संपत्ति आप माइंड में सेट कर लीजिए, आपको वापस जो है वो प्राप्त होगा। ये माइंड में आप सेट कर लें। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को पहली बार देखना सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय।